नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को। चलिए आज हम लोग क्लास को आगे कंटिन्यू करते हैं। 50 क्वेश्चन तक हम लोग Midwifery का देख चुके थे, तो इस Topic का 50 जो हम लोगों का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था वो सारे क्वेश्चन देख चुके थे। आज हम लोग इससे आगे का क्वेश्चन करने जा रहे हैं और हम आपको बार-बार बताते आ रहे हैं कि ये Topic आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण Topic है। इस Topic को आप लोग बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते हैं, इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इस Topic को पूरा आसान बनाने के लिए हम आपको एक एक पॉइंट बताते चल रहे हैं। जैसे कि एच सी जी के बारे में हमने आपको कल बताए थे, एच पी एल के बारे में बताए थे, दोनों हार्मोन का क्या कार्य है, साथ ही इसका फुल फॉर्म सारा डिटेल्स में हमने चर्चा भी किए थे। और जो भी कैंडिडेट क्लास ज्वाइन किए हैं उसको वो जो एक्सप्लेनेशन वाला नोट्स है वो भी मिल चुका है, क्योंकि हमने कल ही जो आप लोगों का ग्रुप चल रहा है उसमें हमने वो सारा नोट्स डाल दिए हैं। और जो कैंडिडेट अभी तक नहीं जुड़े हैं और क्लास के ग्रुप में जुड़ना चाह रहे हैं, जिसमें आपको डेली क्लास मिलेंगे और जैसे ही आप क्लास में जुड़ते हैं उसी समय आपको सारा पीडीएफ सारा नोट्स मिल जाएँगे और क्लास आपको डेली मिलते रहेंगे। कुछ क्लास आपका छूटा है वो भी मिल जाएगा। तो इस नंबर पर सत्तर पचास सतासी उनतीस छियानवे इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सअप करके आप लोग क्लास में ज़रूर जुड़ जाइए। बहुत ही आपको इंटरेस्टिंग के साथ, अ, जो आपका क्लासेज है वो कंटिन्यू बढ़ते चलेंगे और आपका तैयारी बहुत ही बेहतर हो जाएँगे, ताकि आप फाइनल मेरिट तक पहुँच सके और आप इस साल जॉब ले सके। तो चलिए हम लोग क्लास को आगे कंटिन्यू रखते हैं। जैसे कि कल हम लोगों ने, अ, एच सी जी और एच पी एल के बारे में जाने थे, इसको हम फिर एक बार आज आपको दोहराएँगे, इसके बारे में बताएँगे कि क्योंकि इससे रिलेटेड आगे हमको क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो जैसे कि हमने गर्भाशय में एच सी जी और एच पी एल हार्मोन का स्रोत क्या होता है, इसका क्या फंक्शन होता है, इनके बारे में जान लेते हैं। ने आपको एच सी जी के बारे में पहले भी बताए हुए थे, क्योंकि एच सी जी एक ऐसा हार्मोन है जिससे हम लोगों को गर्भ, गर्भ जब कोई महिला गर्भ धारण करते हैं तो उसका गर्भवती का पता चल पाता है कि उसका गर्भ, गर्भ धारण जो है वो किस तरीके से आगे बढ़ रहा है, कैसा डेवलपमेंट हो रहा है। वह एक मापक भी है। क्या चीज़ होता है ये? एक हार्मोन है, ये हम लोग क्वेश्चन में देख लिए, जो कि ह्यूमन कोरियोनिक जो गोनाडोट्रोपिन इसको कहते हैं, और जो कि एच सी जी को, एच और एच से ह्यूमन हो गया, एच सी जी से कोरियोनिक और जी से क्या हो गया, गोनाडोट्रोपिन। तो ये फुल फॉर्म भी हो गया। और ये एक तरीके का हार्मोन है जो गर्भवती धारण करने पर पाए जाते हैं, प्लेसेंटा के द्वारा ये बनता है। और ये किस में मिल जाता है, तो जब कोई महिला गर्भ धारण करते हैं तो उसके मूत्र, पेशाब और रक्त में एच सी जी पाया जाता है, और उसी एच सी जी को माप कर ही डॉक्टर पता करते हैं कि गर्भाशय में गर्भ किस तरीके से, कितना अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहा है।
तब आपको पता चलता है कि कौन, मतलब कि बेबी का किस तरीके से उसमें डेवलपमेंट हो रहा है, इसी से पता चल पाते हैं। और यदि हम बात करें तो एच पी एल के बारे में भी हम लोग जान, एच पी एल के बारे में भी जान लेते हैं, जो क्या है, ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजेन, जो कि इसका फुल फॉर्म है। यह भी एक तरीके का हार्मोन है जो कि कोरियोनिक सोमा सो सोमाट्रो सोमाटोमैट्रोपिन नाम से भी इसको जाना जाता है। दोनों एक तरीके से क्या है, हार्मोन है। तो चलिए हम लोग और इसका डेवलपमेंट या इसका मुख्य स्रोत कहाँ से है, तो अपरा से है। तो वो आपके क्वेश्चन में है, तो मुख्य क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं फिर से। क्या होगा कि गर्भाशय में एच सी जी, इसके बारे में जान चुके, पूरे तरीके से इसका डिटेल्स हम लोग जान चुके, क्या क्या वर्क है, इसका फुल नेम क्या है, एच पी एल के बारे में भी जान चुके। दोनों एक तरीके का हार्मोन है जो कि इसका जो मुख्य स्रोत है वो क्या है, अपरा है। इसमें क्वेश्चन में पूछ रहा है कि एच सी जी और एच पी एल का जो हार्मोन है उसका स्रोत क्या है, तो वो अपरा उसका स्रोत है, वहाँ से मिलते हैं। स्रोत मतलब जानते हैं ना, जैसे क्या कहेंगे कि आ, बाढ़ का पानी आ रहा है तो कहिएगा कि इसका स्रोत क्या है, तो कहिएगा कि मतलब कि ये नदी है, या और भी बहुत सारे कुछ हो सकते हैं कि जैसे कहेंगे हमारे जो दिन में हम लोगों को रोशनी दिखाई देता है उसका स्रोत क्या है, सूरज है। तो उसी तरीके से इस हार्मोन का स्रोत अपरा है। और अभी आप लोग ये सोचते होंगे कि डॉक्टर पेशाब के माध्यम से क्या चीज़ को पता कर लेता होगा। अभी आप लोगों को समझ में आ गया कि पेशाब में क्या मिला रहा था, एच सी जी हार्मोन मिला रहा था। इसी से वो मतलब कि तब ना आप लोगों को जब भी कोई कैंडिडेट जाते हैं डॉक्टर के पास तो क्या करते हैं कि पेशाब जांच, ब्लड जांच, ये सब लिखते हैं ना, क्योंकि उस दोनों में क्या होता है, हार्मोन मिला रहा था और उसी से ये पता चल पाता है। चलिए ये सब क्वेश्चन हम कल देख चुके थे, जहाँ तक नहीं देखे थे उससे आगे हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो आ, हम लोगों का ये क्वेश्चन शायद पचपन क्वेश्चन पचपन नंबर से आज कंटिन्यू करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आप लोगों का फेस्टिवल है तो फेस्टिवल एंजॉय भी करिए, लेकिन पढ़ाई से दूर मत जाइए, क्योंकि आप अगर पढ़ाई से दूर जाते हैं तो नौकरी आपसे दूर चला जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा अब समय है नहीं और बहुत लंबा वीडियो अभी जब तक आप लोगों का त्यौहार रहेंगे उस समय तक आप लोगों का ज़्यादा लंबा नहीं होंगे, बीस से पच्चीस क्वेश्चन के अंदर में ही हम लोग एक दिन में कवर करेंगे। थ्योरी होंगे तो थोड़ा बीस ही पर अटक जाएंगे, अगर थ्योरी उस दिन नहीं होते हैं तो पच्चीस तक चलेंगे। कह रहा है कि भ्रूण की कपाल पर जो सैजिटल और कोरोनल तथा फेंटेनल सूचर के मिलने से स्थान को क्या कहा जाता है। जब ये तीनों भ्रूण की कपाल पर मिलते हैं तो उस स्थान को क्या कहा जाता है, उसका नाम आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो उसको क्या कहा जाता है, तो उसको अग्र फेंटेनल कहा जाता है। क्या कहा जाता है, तो अग्र फेंटेनल, मतलब फें फ्रंटल पे प्रचुर मात्रा में मिलते हैं तो सॉरी फेंटेनल पर क्या मिलता है, सूचर, सूचर के मिलने से मतलब जो स्थान बनता है उसको अग्र फेंटेनल, यहाँ से जोड़ सकते हैं। फ्रंटल है तो उसका नाम क्या हो जाता है, अग्र फ्रंट फ्रंटेनल।
अगला है कि जब ऑक्स ऑक्सीपिटो ब्रेगमेटिक व्यास होता है, सब जो ऑक्सी ऑक्सीपिटो जो ब्रेमेटिक व्यास है वो कितना सेंटीमीटर होते हैं ये आपसे पूछे जा रहे हैं। तो उसका व्यास कितना होता है, तो 9.5 सेंटीमीटर। और व्यास से लेकर हम लोगों ने जब आपका ये क्लास स्टार्ट किए थे तो उस समय भी आपको हमने बताए थे, और वहाँ पर किसका व्यास आप लोगों से पूछा जा रहा था, तो उसमें आप लोगों को जैसे कि ये क्वेश्चन हम लोग ने जब स्टार्ट किए थे तो उसी दिन हम लोगों ने ये क्वेश्चन देखे थे व्यास से रिलेटेड। और आज फिर आप लोगों को आया है कि व्यास उसमें क्या था, तो अनुप्रस्थ का व्यास था। क्या चीज़ के अनुप्रस्थ का व्यास था, तो ये आप लोग जैसे कि पिछले क्लास में अगर किए होंगे तो आप सबको पता होगा। अनुप्रस्थ का क्या व्यास के बारे में हम लोग उस दिन जाने थे, जिसमें कि हम लोग जाने थे कि उसका व्यास कितना होता है, तो उसका व्यास 11 सेंटीमीटर होता है, कंफ्यूज मत करिएगा। और यहाँ पर इसका व्यास कितना होता है, तो 9.5 सेंटीमीटर। यहाँ पर 11 देखिएगा तो टिक मत मार दीजिएगा, दोनों अलग अलग क्वेश्चन थे। अगला है कि मासिक धर्म की प्रसरण अवस्था किस हार्मोन के नियंत्रण में होती है। मतलब मासिक धर्म का जो प्रसरण की अवस्था होती है वो किसके नियंत्रण में होता है, तो ये एस्ट्रोजन के नियंत्रण में होता है। किसके नियंत्रण में? मासिक धर्म को जो नियंत्रित करता है, जैसे कि आप सबको पता है कि एक मंथ 28 दिन पर मासिक धर्म होते हैं, तो उसका प्रसरण की जो अवस्था होती है वो जो नियंत्रित किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है, वो एस्ट्रोजन के द्वारा किया जाता है। कौन से हार्मोन के द्वारा? तो एस्ट्रोजन हार्मोन के द्वारा। एचसीजी भी हार्मोन है, ये हम लोग देखे थे। इसका क्या काम था? ये मतलब कि गर्भ, गर्भ से लेकर था कि गर्भ का डेवलपमेंट को लेकर बताता है। उसके बाद प्रोस्टेस्ट्रेन भी क्या है, प्रोजेस्ट प्रोजेस्टेरॉन भी एक हार्मोन है, लेकिन इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, एस्ट्रोजन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि गर्भ अवस्था के निदान का वह चिन्ह जो पूरी गर्भ अवस्था में बना रहता है। गर्भ अवस्था के निदान का वो कौन सा चिन्ह है जो जब तक गर्भ धारण किए रहते हैं तब तक वो बना रहता है? मीचल एवं वमन, या जीवन का आभास, मासिक धर्म न आन न होना, या पीड़ा रहित गर्भाशय का संकुचन। तो क्या होगा? आप सबको पता है कि जब भी कोई महिला गर्भ धारण करते हैं तो पूरे गर्भधारण के दौरान मासिक धर्म नहीं होता है।
आप सबको पता है ना कि एक महीना पर मासिक धर्म होते हैं, लेकिन गर्भधारण तो कितने महीने होते हैं? नौ महीने होते हैं। कितना महीना? तो नौ महीना होता है, और ये नौ महीना में मासिक धर्म नहीं होता है। जब तक गर्भधारण रहते हैं तब तक मासिक धर्म नहीं होते हैं। मतलब कि पूरे गर्भधारण तक जो बना रहने वाली निदान का जो चिन्ह है वो क्या कह सकते हैं, या जो मतलब पूरे मासिक धर्म के दौरान नहीं होते हैं वो क्या है, सॉरी गर्भ अवस्था के दौरान नहीं होते हैं तो वो क्या है, मासिक धर्म न होना। मतलब कि जब भी कोई स्त्री गर्भधारण करेंगे तो उसमें मासिक धर्म रुक जाएगा उतने दिनों तक, पूरी गर्भ अवस्था तक वो मासिक धर्म रुका रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इन सब क्वेश्चन में तो कोई दिक्कत आपको होना नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को देखते हैं। कह रहा है कि वह स्त्री जो एक बार गर्भवती हुई है तथा एक जीवित शिशु को जन्म दिया उसको क्या कहते हैं। देखिए, जब भी कोई महिला गर्भधारण करते हैं तो मतलब कि शिशु को जन्म देता है, कभी कभार क्या हो जाता है कि मृत शिशु भी जन्म ले लेते हैं। मतलब क्या कि मृत शिशु होते हैं या तो जन्म ले लेते हैं या उसको ऑपरेशन के जरिए बाहर निकालना पड़ता है। तो लेकिन इसीलिए यहाँ पर जिक्र किया है कि जीवित शिशु को जन्म देने वाले को क्या कहा जाता है। जो महिला पहली बार एक जीवित बेबी को जन्म देंगे उसको किस नाम से जाना जाएगा। अगर ये नाम कहेंगे, जब आप लोग जॉब पे जाइएगा, अगर ये टर्म आपके पास आ गया तो आप समझ जाइएगा कि ये महिला पहली बार क्या कर रहे हैं, बच्चे को जन्म दे रहे हैं, मतलब कि बेबी को जन्म दे रहे हैं। जब पहली बार गर्भ गर्भवती जीवित शिशु को जन्म देते हैं तो उसको प्राइमी पायरा कहा जाता है, प्राइमरी पायरा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्राइमरी पायरा। ठीक है, प्राइमरी मतलब क्या, प्रथम होता है ना, पायरा मतलब जन्म से रिलेट कर सकते हैं, मतलब कि प्राइमरी मतलब पा, पहला बार जो जन्म देते हैं जो जीवित शिशु को, तो उसको प्राइमरी पायरा के नाम से जाना जाता है। ठीक ना। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सिर्फ पहली बार जन्म देगा तभी उसको प्राइमरी पैरा कहा जाएगा, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि कोई भी महिला एक ही शिशु को जन्म देते हैं, और भी बहुत सारे से मतलब तीन दो चार इस तरीके से होते हैं। अब थोड़ा मतलब कि पॉपुलेशन कंट्रोल के लेकर हम लोग सब में जागरूकता फैले हैं कि हम दो हमारे दो, तो इसलिए ज़्यादा नहीं हो पाते। पहले के समय में आप देखते होंगे कि चार पाँच, पहले उतना मेडिसिन भी नहीं थे तो ज़्यादा जन्म होने के बाद भी कुछ ही बच पाते थे बेबी, कुछ की मृत्यु हो जाते थे, तो इस सब रीजन थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगला है कि गर्भ अवस्था के निदान का सबसे विश्वसनीय टेस्ट है।
गर्भ अवस्था के निदान का सबसे विश्वसनीय टेस्ट मतलब क्या है? अगर ये टेस्ट करा लिए, अगर ये, अगर इस टेस्ट में आपको कह देगा ये है तो वही रहता है। विश्वसनीय मतलब कि विश्वास करने योग्य हो। तो ऐसा कौन सा टेस्ट है जो गर्भ अवस्था के निदान का सबसे विश्वसनीय टेस्ट है, जिसके माध्यम से, जैसे बहुत सारे इलीगल भी है कि जैसे कि बेबी, गर्ल बेबी है या बॉय बेबी है उसको बताना, या गर्भाशय किस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं इसका पता लगाना, तो ये सब क्या चीज़ टेस्ट के माध्यम से ही पता चलते हैं। तो वही कह रहा है कि विश्वसनीय सबसे टेस्ट कौन से हैं, तो सबसे विश्वसनीय टेस्ट क्या है? अल्ट्रासोनोग्राफ। जैसे कि इसमें दिया है एक्सरे, मूत्र जांच, इम्यून इम्यूनोजोलॉजिकल जो टेस्ट होता है, ये आपको बताए थे कि मूत्र जांच से भी पता लगाया जाता है, लेकिन उससे पता लगाया क्या लगाया जाता है कि गर्भधारण किस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन उसके निदान का जो सबसे विश्वसनीय टेस्ट माना जाता है वो क्या चीज़ माना जाता है? तो अल्ट्रासोनोग्राफी। तो ये सबसे विश्वसनीय टेस्ट है। क्या है ये? सबसे विश्वसनीय मतलब सबसे अच्छा टेस्ट है गर्भावस्था के निदान का, उसका गर्भावस्था धारण को पता लगाने में। तो ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं आ रही है, आएंगे तो बता सकते हैं। जो क्लास नहीं ज्वाइन किया वो तो कमेंट में भी बता सकते हैं, जो क्लास ज्वाइन किया उसके लिए तो फ्री ही है, मैसेज करके भी बता सकते हैं। तो चलिए, और BTSC को लेकर भी आप लोगों को जल्द सूचना मिलने वाले हैं, BTSC ANM को लेकर। अगला है कि गर्भ अवस्था के दौरान स्त्री को प्रतिदिन कितना लौह तत्व लेना चाहिए। आ, जैसे कि हमने पिछले क्लास में इस पर चर्चा भी किए थे, जब भी कोई महिला गर्भ धारण करेंगे उसमें आयरन की मात्रा कमी होने लगती है, आयरन की कमी होने लगती है। लौह मतलब क्या? आयरन। आयरन वाला एक टॉनिक आता है ना, बहुत सारे लोग इसमें से उसका यूज भी किए होंगे, उस टॉनिक को पिए भी होंगे। तो मतलब क्या रहा है कि गर्भ अवस्था के दौरान जो स्त्री के प्रतिदिन कितना लौह तत्व लेना चाहिए, एक मिलीग्राम, दो, बीस मिलीग्राम, चालीस या साठ मिलीग्राम। तो प्रतिदिन की बात कर रहा है, तो प्रतिदिन कितना मिलीग्राम लेना चाहिए? तो प्रतिदिन कम से कम चालीस मिलीग्राम गर्भ अवस्था के दौरान एक स्त्री को लौहयुक्त तत्व लेना चाहिए, अगर वो या तो भोजन के माध्यम से या मेडिसिन के जरिए से। तो इस तरीके से आ, मतलब कि उसके शरीर में क्योंकि लौह की मात्रा कम होने, आयरन की मात्रा, लौह मतलब आयरन समझिए, आयरन की मात्रा उसके शरीर में कम होने लगती है, मतलब कि उसको ज़रूरत पड़ता है जब गर्भ धारण करते हैं, क्योंकि उस समय में एक अकेले वो तो नहीं है, जब गर्भ धारण करेंगे तो उसके अंदर एक बेबी भी पल रहे होते हैं, तो उसको भी चाहिए इम्यूनिटी और पोषण तत्व चाहिए, तो उन सब के लिए तो उसको मतलब कि जब मांस जो तत्व लेंगे तभी ना उसको पहुंच पाएगा। तो इसीलिए मतलब कि जब गर्भ धारण करते हैं तो उस समय अधिक जो लौह या आयरन की ज़रूरत होती है, जो कि कितना प्रतिदिन लेना चाहिए, तो 40 ग्राम मिलीग्राम।
ग्राम मत बोल दीजिएगा, मिलीग्राम, ग्राम बहुत हो जाएगा। अगला है कि शुरुआती गर्भ अवस्था का निरीक्षण किस तिमाही में आरंभ होता है? हमने आपको बताए थे और आप सब भी जानते हैं कि गर्भ अवस्था को ट्राइमेस्टर के टर्म में डिवाइड करते हैं। किस टर्म में? ट्राइमेस्टर, मतलब कि तिमाही के टर्म में। नौ महीना का गर्भधारण होता है ना, नौ महीना का गर्भधारण होता है, तो इसको तीन टर्म में मा-, मानते हैं। एक पहला तीस तीन महीना, दूसरा तीन महीना, तीसरा तीन महीना, तीन तीन छः तीन नौ हो गया। पहला को क्या कहते हैं? फर्स्ट ट्राइमेस्टर, मतलब कि प्रथम, प्रथम तिमाही, दूसरा को सेकंड तिमाही, तीसरा को तृतीय तिमाही कहा जाता है। इसमें जो स्त्रियां होती है उसको मतलब वजन कितना बढ़ता है, तो एक से तीन के जी तक, दूसरा में छः, तीसरा में नौ। इस तरीके से जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे ना, उससे रिलेटेड जो जो पॉइंट बनेंगे वो सारे पॉइंट हम जब भी वो क्वेश्चन आएंगे तो वहाँ पर जिक्र करते हुए चलेंगे। तो आप खुद इसका आंसर दे सकते हैं कि शुरुआती जो गर्भावस्था का निरीक्षण किया जाएगा वो किस तिमाही में आरंभ होगा, तो प्रथम में ही होंगे, और अंतिम चरण जो होंगे वो तृतीय तिमाही में होंगे। इसमें ज़्यादा सोचने की बात ही नहीं है, इतना एक्सप्लेन करके पूरा हम बता दिए अलग-अलग करके। तो प्रथम जो शुरुआती जो गर्भावस्था का निरीक्षण करना होगा तो वो कब होगा, तो किसी मतलब किस तिमाही में, तो प्रथम तिमाही में होगा, आरंभिक तिमाही में होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि यदि स्त्री के गर्भाशय की ऊंचाई गर्भ अवस्था की तिथि की सामान्य अवस्था से कम हो, मतलब कि गर्भाशय की जो ऊंचाई है वो सामान्य स्थिति, जब गर्भधारण नहीं करेंगे, नहीं किए रहेंगे उस समय सामान्य स्थिति माना जाएगा, तो उस सामान्य स्थिति, अ, सामान्य अवस्था से कम रहे तो उस स्थिति, तो उस स्त्री को इनमें से क्या है, मतलब जब गर्भ, अ, धारण करते हैं तो गर्भाशय की ऊंचाई बढ़ने के बजाय, अ, सामान्य स्थिति से कम हो गया है, तो उस स्त्री को इनमें से क्या मतलब कि डिफेक्ट है, प्लेसेंटा प्रीविया का, एनीमिया का, या आयु, आईयूजीआर का, या आर एच निगेटिव गर्भावस्था का। तो किसका इसमें मतलब कि स्त्री में कौन सा दोष या कौन सा डिफेक्ट है, तो वो क्या आप मान सकते हैं, क्या कहा जाता है उसको, तो आई you ji are कहा जाता है। इसका आप लोग जिसको पता होंगे वो बताइएगा, कल इसको हम एक्सप्लेन करके बताएंगे। अगर अभी एक्सप्लेन करने लगेंगे, एक दिन में दो दो क्वेश्चन को एक्सप्लेन करेंगे तो आप लोगों का नंबर ऑफ क्वेश्चन कम होंगे, इसलिए आज आप लोग इसका आंसर बताइएगा, नहीं तो हम कल इसके बारे में डिटेल्स में आपको बता देंगे।
अगला है कि निगेल नियम का प्रयोग कर उस स्त्री का ईडीडी बताइए। ईडीडी हमने आपको बताया पिछले स्टार्टिंग क्लास में ही बताए थे शायद। हाँ, Midwifery का जब फर्स्ट क्लास स्टार्ट हुआ था एक या दो अक्टूबर को ही हमने आपको बताए थे ईडीडी का एक्सपेक्टेड क्या होता है, डिलीवरी का जो डेट होता है, मतलब कि जो प्रसव की जो संभावित तिथि होते हैं उसी को क्या कहते हैं ईडीडी, मतलब कि एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट, जिसको मतलब फुल फॉर्म में कह सकते हैं, मतलब कि जिस दिन प्रसव होने वाले होते हैं। वही कह रहा है कि निगेल नियम के प्रयोग कर उस स्त्री का ईडीडी बताइए जिसका एम एल एम पी तीन दिसंबर 2013 है। अगर तीन दिसंबर 2013 है तो उसका संभावित ईडीडी जो प्रसव का जो डेट है वो आपको बताना है। तो आप कैसे इसको बताइएगा? तो देखिए आप लोग कैसे, तो संभावित जो तिथि है, जो एवरेज है वो मतलब प्रसव के कितना, तो नौ महीना, तो यहाँ से नौ महीना काउंट करिए, एवरेज लेके चलिए, पूरा एग्जैक्ट तो आप नहीं ना बता पाइएगा कि उसी डेट को होंगे, मतलब कि यहाँ क्वेश्चन के अनुसार वैसे जांच करने पर ही पता चल पाता है। तो आप अनुमानित नौ महीना तक चलिए, तो चलिए दिसंबर से हम लोग काउंट करते हैं, दिसंबर जनवरी, क्योंकि दिसंबर तीन ही है, या जनवरी से लीजिएगा तब भी वही रेंज में ले लेंगे। जैसे क्या जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। सितंबर पर जाकर आपको क्या नौ महीना पूर रहे हैं तो सितंबर ही होंगे। कितने सितंबर? तो दस सितंबर 2014 तक उसकी प्रसव या ईडीडी, मतलब कि निगेल नियम के अनुसार उस स्त्री का ईडीडी बता सकते हैं, मतलब इतना को होंगे। ठीक है, ईडीडी के बारे में हमने कल के पिछले दो क्लास में बहुत बार बहुत उस पर चर्चा किए थे, बारीकी से एक एक पॉइंट को हम लोग जाने हुए हैं। इसीलिए कहते हैं कि सारे क्लास एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। आप लोग एक दूसरे से जो भी रिलेटेड क्लास हो सारे रहते हैं रिलेटेड ही, किसी क्लास को नहीं कह सकते कि ये रिलेटेड नहीं रहते हैं, तो इसलिए सब क्लास करना ज़रूरी होता है। और जो क्लास ज्वाइन करेंगे उसको तो सारा नोट्स मिल ही जाएगा और जो भी क्लास हुआ है वो भी मिल जाएगा। इसलिए जो भी कैंडिडेट अभी तक क्लास नहीं ज्वाइन किया है, सत्तर पचास सतासी उनतीस छियानवे इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सअप करके क्लास में ज़रूर जुड़ जाइए। अगला है कि भ्रामक प्रसव पीड़ा का लक्षण कौन सा नहीं है। भ्रामक मतलब भयंकर, मतलब कि ज़्यादा प्रसव के पीड़ा, मतलब प्रसव समय में अगर ज़्यादा पीड़ा आ रहा है उसका लक्षण मतलब कि कौन नहीं है, मतलब कि ज़्यादा पीड़ा का मतलब प्रसव के समय में जो ज़्यादा पीड़ा का होते हैं उसका लक्षण इनमें से कौन नहीं है, मतलब कि ऐसा क्या चीज़ होने पर ज़्यादा पीड़ा नहीं होंगे प्रसव के समय में। तो चलिए हम लोग ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं, क्या कह रहा है। जैसे कि सर्विक्स का विस्तार पर प्रभाव न पड़ना, ये तो गलत है, सर्विक्स के विस्तार से ही प्रसव की पीड़ा डिफाइन किए जाएंगे। हल्की पीड़ा जो निचले उदर भाग में होता है, तो ये मतलब कि उसका मतलब कि प्रसव पीड़ा का लक्षण ये भी है, आपको उसका लक्षण नहीं है वो खोजना है। निरंतर एवं असंबंधित गर्भाशय में तनाव, मतलब कि गर्भाशय में तनाव मतलब कि प्रसव के समय में तो होता ही है। एनीमिया देने पर पीड़ा कम न होना, ये गलत है। जब एनीमिया दिया जाता है तो पीड़ा कम होता है, ये कह रहा है कि एनीमिया देने पर पीड़ा कम न होना, तो ये मतलब कि इसका गलत है और यही गलत ही आपको खोजना था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अपरा द्वारा स्रावित होता है? तो हम लोग स्टार्टिंग ही किए थे इसी कल, इसी क्वेश्चन से। तो अपरा द्वारा एच सी जी हार्मोन के बारे में हम लोग देखे थे ना, तो वही मतलब कि एच पी एल और एच सी जी हार्मोन दो हार्मोन थे जो कि अपरा उसका स्रोत होता है। लेकिन यहाँ पर दूसरा कुछ कह रहा है क्वेश्चन पर, ये कह रहा है कि कौन सा उसका मतलब कि स्रावित हार्मोन नहीं है। हाई रहता तब ना हम लोग कहते एच सी जी है या एस्ट्रोजन हार्मोन है या प्रो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है, लेकिन कह रहा है कौन सा उसका हार्मोन स्रावित हार्मोन नहीं है। तो कौन सा नहीं रहता है अपरा द्वारा, तो वो टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है वो अपरा द्वारा स्रावित नहीं होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। इसलिए आप लोगों के लिए एक्सप्लेनेशन जानना बहुत ज़रूरी है। आप लोग देख सकते हैं कि नहीं तो आपको एक क्वेश्चन एक्सप्लेन नहीं करिएगा तो कितना क्वेश्चन रटते जाइएगा, एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़े रहिएगा तो जो भी उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे उसको आप लिंक करके सही उत्तर तक पहुंच सकेंगे। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा वास्तविक प्रसव का चिन्ह है? सो सर्विक्स का पकना पकना या गलत प्रसव पीड़ा होना या ल्यूटिनिंग, तो इनमें से कौन वास्तविक प्रसव का चिन्ह
अयि गिरिनन्दिनि नन्दित।
क्या हो जाएगा? तो सो वास्तविक प्रसव का चिन्ह नहीं है, ठीक ना। सर्विक्स का पकना ये भी वास्तविक प्रसव का चिन्ह है। गलत प्रसव पीड़ा होना ये भी सही है। ल्यूटिनिंग होना ये भी मतलब कि वास्तविक प्रसव का चिन्ह है। वास्तविक प्रसव का चिन्ह नहीं है तो वो क्या है, सो। सो आप लोग कहीं प्रसव के दौरान नहीं पढ़े होंगे। तो चलिए हम लोग आगे का जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू रखेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.